साथियो, सबसे पहले तुम्हें लोक सभा के जितने भी नूली एरक्टेड मेंबर्स हैं, सबको अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूँ और अन्य सभी को अपनी तरफ से इस उसर पर हारदिक शुक्ताम नहीं देता हूँ साथियो, आप सबको जानकारी है कि आज हम भारती जन्ता पार्टी के संसदी दल के नेता वा यंडिये संसदी दल के नेता वा लोक सभा में नेता के चैन के लिए यहाँ पर हम सब एकत्रित हैं मैं समझता हूँ कि मोदी जी का नाम इन सारे पदों के लिए सबसे योग उफयोग और सर्वत्ताम और साथियो यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मंत्र मंडल में उनके सहयोगी के रूप में उनकी कारिशमता उनकी कारिकुशलता दूरदर्शिता प्रामणिक्ता को मैंने प्रत्यक्ष देखा है और क्यों मैंने ही नहीं देखा है बलकि समस्त देश्वासियों नेश्य देखा है हम सब के लिए प्रसंद्था का विश्य है यंडिये की सरकार ने दस वर्सों में उनके नेत्रत में देश की जो सेवा की है उसकी भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी उसकी प्रसंद्था हो गई हम सब को जस्तों भाग्य प्राप्त हुआ है कि तीसरी बार हम लोगों की यंडिये की सरकार बनने जा रही है साथियों 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनने है यहां तक मेरी जानकारी है मित्रों लोगतांत्रिक देशों में पुरे विश्यों में तीसरी बार यह औसर से किसिको प्राप्त हो रहा है तो हमारी यंडिये को यह उसर प्राप्ट हो रहा है और साथियो हम लोग सौभाग्य साली है कि मोदी जी जैसा है एक जन्न कल्यान कारी है और संबेदन सील प्रधान मंतरी हम लोगों को मिलने जा रहा है इनकी नेत्र तुछ हमता इनकी कारिकुसलता इनका व्रीजन इसके कारण मैं मानता हूँ कि हमारे यंडिये परिवार में भी वृद्धी हुई है हम सब की पहचान गठवंदन धर्मका निर्वाह करने वाले एक ऐसे परिवार के रूप में हुई है और यह सिलसला जब आदनी अटली हारी वाज पेईजी भारत के प्रधान मंत्री थे उसी समय से प्रारंब हुआ है और मैं यस्पश्ट कर देना चाहता हूँ एलाइंस गठवंधन यह हमारे लिए कंपल्सन नहीं है बलकि हमारा यह कमिटमेंट हमें भारत को यह सक्षम, सम्रिद, विक्षित, स्वाजिवानी और ससक तराफ्ट के रूप में आगे ले जाना है और मैं कह सकता हूँ कि पिछले दस वरसों में मोडी जिके नित्रट में भारत की दशा, दिशा, मनोध Yoo Сामें एक क्रामतिकारी परिवर्तन आया है और साव्यों पिछले दस वरसों में आज देश इस दोर में पहुंच गया है जहां देश ही नहीं सारी दुनिया को ये भरोसा हो गया है कि भारत देश विक्सित होने के साथ समुचे विश्व को नेत्रित्व और नई निशा देने का सामर्थ से रखता है और साथ ही हो आज देश अपने आपको दस्कों के लिए नहीं बलकि सदियों के लिए मजबूत बनाने की दिशा में अद्रसर हो चुका और मैं मानता हूं कि इस काम को और अधिक गटी देने के लिए मोदी जी से बहतर और कोई दूसरा नाम नहीं हो दुका है इसलिए इसलिए भारतिय जनतापार्टी के संसदिय दल के देता कि हम यंडिये के संसदिय दल के नेता वो लोग सभा के नेता के रूप में मानि नरंद्र बोदी जी के नाम का प्रस्ताव करता हूं आएолн मानि के संसे के संसे कош्के रुका youtube क्लोफ संसे के संसे के स्थमिये के से थाा है इस इस वो अ